Hello guys, तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Gyan Danvir पे। फ्रेंड्स, आपके सामने एक न्यूज़ हेडलाइन दिख रहा होगा जो नियुक्ति पत्र के संबंध में है। आपको पता होगा कि आए दिन शिक्षा मंत्री ने यह बयान देकर जाते हैं कि अगर कोरोना की स्थिति कंडीशन सही रही तो नियुक्ति पत्र का जो डेट निर्धारित किया गया है उसी सौ समय पर नियुक्ति पत्र बांटी जाएगी। इसी के समक्ष कुछ न कुछ आए दिन नए नए कार्य में बढ़ोतरी होती जा रही है। जैसे आज देखिए नोडल पदाधिकारी का गठन किया गया नियुक्ति पत्र जो वितरण होने वाली है उसके लिए, ताकि नियुक्ति पत्र का वितरण पूरी पारदर्शिता से हो सके। देखिए इसी के संबंध में कुछ न्यूज़ है, इसको हम देखते हैं। देखिए, शिक्षक नियुक्ति पत्र वितरण के लिए तैयार किए जाएंगे नोडल पदाधिकारी। यह न्यूज़ आप जैसा कि देख रहे हैं दरभंगा से निकल के आ रही है। क्या है न्यूज़ में, इसको पढ़ लेते हैं एक बार, उसके बाद आगे बात करने वाले हैं। आगामी 25 फरवरी को प्रारंभिक शिक्षक के बीच नियुक्ति पत्र वितरण के विभागीय निर्देश के आलोक में जिला शिक्षा पदाधिकारी विभा कुमारी की अध्यक्षता में बैठक हुई। इसमें कई निर्णय लिए गए। प्रमाण पत्र सत्यापन एवं परिवाद पत्र निस्तारण की स्थिति की समीक्षा की गई। नियुक्ति पत्र वितरण के संबंध में निर्णय लिए गए। परिवार, परिवाद पत्र के निस्तारण समीक्षा में पाया गया कि राज्य के अंदर के संस्थानों से संबंधित सभी प्रमाण पत्र के सत्यापन के लिए कार्रवाई की गई है। पदाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति कर सत्यापन की कार्रवाई की जा रही है, किंतु राज्य के बाहर के प्रमाण पत्र के सत्यापन के संबंध में यह निर्णय लिया गया है कि सत्यापन की कार्रवाई स्पीड पोस्ट के माध्यम से होगी। इसके लिए भेजे जाने वाले पत्र जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित होंगे। जिला स्तर पर नियुक्ति पत्र वितरण के लिए नोडल पदाधिकारी की जिम्मेदारी एमडीएम डीपीओ संजय कुमार देव कन्हैया कुमार सौंपी गई है। नियोजन कोषांग में प्रतिनियुक्ति शिक्षक सुनील कुमार झा, आनंद कुमार राय एवं सुधीर कुमार सिंह के इस तर्क को मान लिया गया कि नियोजन की कार्रवाई तीनों शिक्षक मिलकर पूरे करेंगे, किंतु सूची पर उनके हस्ताक्षर का संदेह नहीं होगा। आगे क्या है देखिए, आगे है प्रारंभिक शिक्षकों के बीच नियुक्ति पत्र वितरण के लिए तैयारी में जुटे अधिकारी। जिला स्तर पर नियोजन पत्र वितरण के नोडल पदाधिकारी होंगे डीपीओ संजय कुमार देव कन्हैया। आगे है स्पीड स्पीड पोस्ट से राज्य के बाहर के प्रमाण पत्रों के सत्यापन की हो रही है कार्रवाई प्रारंभिक शिक्षकों के बीच।
प्रारंभिक शिक्षकों के बीच 25 फरवरी को नियुक्ति पत्र वितरण को लेकर प्रमाण पत्र सत्यापन का कवायद जारी है। शिक्षा विभाग पदाधिकारी की अध्यक्षता में नियोजन संबंधी हुई बैठक में लिए गए कई निर्णय। यह सारा बात मीटिंग में किया गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं। आगे है, इसको देखिए थोड़ा सा। तीन दिनों के तीन दिनों में कीरतपुर प्रखंड के मेधा सूची उपलब्ध नहीं होंगे पर सचिव पर होगी कार्रवाई। अगर तीन दिनों में कीरतपुर प्रखंड का मेधा सूची उपलब्ध नहीं कराया जाता है तो सचिव पर कार्रवाई होगी। इसको आप स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं। चलिए आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए थैंक यू।